सवीधान दिवस की पूर्व संध्या पर राजनिती की पाठ्षाला की ओर से कारेक्रम का आयोजन किया गया कारेक्रम में साहीत्य, शिक्षा, संगीत, खेल, समाद सेवा, विधी एवं नयाय, पत्रकारिता, राजनिती, आधी शेत्रों से जुड़े लोगों ने शिर्कत की साहीत्य का डॉक्टर विनोद बबर मौजूद रहे, यहां सभी अतित्यों को राश्ट्री गौरव समान से नवाज अगया कर दो हो बप्रव मौजद रहे, यहां से रहे, बबर मौजद रहे, यहां से विए। झाल झाल प्रशाण पर काम कर रही है और हमारा मूल जो उद्देश्य है वो भारत के स्विधान के प्रती लोगो जागरू करना है उसको हमने ध्यान में रखते हुए भरज्जा जी के सायोग के साथ क्योंकि भरज्जा जी काफी लेखन में इनका बहुत बड़ा योगदान रहता है इनका योगदान लेकि हमने आज का बुक का भी मोचन किया है हमारा सविधान, हमारा भीमान क्योंकि हमें प्राउट फिल करना चाहिए अपने सविधान पर इस पुस्तक में सब कुछ कंटेंट है और इससे अलगी दिशा में सब जाएगा और एक समाज के अंदर इसकी अल्यगीन और नुभूती होनी चाहिए ऐसा मेरा विचार है और ऐसा हमारा सब का वीजन है उसी देश्चे से इसके विमोचन किया गया यह मेरी अठारमी पुस्तक थी हमारा समिधान हमारा विमान इसमें हमने एक सरसरी नजर से इस पुस्तक में भारते समिधान को कैसे जाने और समिधान में मूल भूत हमारे करतब्य के हैं समिधान के अधिकार के हैं और समिधान निर्मान समीती के जो सदस्य थे जिनोंने एक स्वपन देखा था कि भारत जो हमारा देश वे समिधान के नियमों में बंद के देश के विकास में आगे काम करे तो अजे पांडे जी की सोचती की साल भर पहले नोंने एक प्रयास किया कि समिधान पर कुछ लिखा जा और समिधान दिवस की पुरुफ संधिया पर इस किताब का विमोचन और उसके लिए भी और देव उठाने कादिशी है आज और आज इस अफसर पर हमने समिधान दिवस पर इस पुरुफ का विमोचन किया ही साथ में हमने राष्ट्रे गोरफ सम्मान से कुछ चुनिंदा लोगों को सम्मानित किया जो साहित्य, संगीत, खेल, शिक्षा, समा सेबा के छेत्र में उलेखने कारे कर रहे है इस अफसर पर संस्था के संस्थापक डॉक्टर अजे पांडे और साहितेगा डॉक्टर भरज्जा द्वारा रचीत पुस्तक हमारा सेविधान हमारा अभिमान का विमोचन किया गया कारेकरा में उपस्तित अतितियों ने डॉक्टर आजे को उनकी पुस्तक के लिए शुब काम नाई दी आज की इस समविदान दिवस पे तो पहले सबसे पहले समस्त देश वासियों को मैं बधाई देना चाहती हूँ और जो बुक आज पंडे जी ने लॉंच की है बहुत जरूरी है क्योंकि हमारी आज की जनरेशन किसी भी चीज को एक्जाम के तोर पे पढ़ती है पॉइंट्स लेने के लिए पढ़ती है लेकिन कुछ चीजें जिन्दगी में ऐसी होनी चाहिए जो समझें जिन्दगी में उसका महत्व समझें समिधान दिवस के पूरू संधिया पर मैं आप पूरे देशवासियों को 135 क्रोल आवाम को एक पैगाम देना चाहता हूँ कि हमारा समिधान मेरा अभिमान है और इस सुब अवसर पर मैं देशवासियों को नहीं देश के तमाम राजनितिग्यों को मैं भी एक पैगाम देना चाहता हूँ कि आप कम से कम 547 सांसत और 200 के लगभग राजसवा के सांसत समिधान को जरूर पढ़ें मैं सविधान दिवस पे सभी देशवासियों को बहुत बहुत बढ़ाई हो शुपकामनाई देती हूँ और आज जो कारिक्रम हमारे यहां पे हुआ पुस्तक विमोचन का मैं उसको पूरी राजनिति की पाठशाला की टीम को बहुत बढ़ाई देती हूँ अज़ेजी से जुड़ी हूँ क्योंकि उनका राजनिति की पाठशाला से आपको मालूमी है ट्रस चल रहा है बहुत अच्छे से जिसमें सविधान के बारे में बहुत अच्छे से बताया भी जाता है और उसके मूल तत्वो पर इंट्रड़क्शन भी दिया जाता है समझाया भी जाता है अवेरनेस भी दिया जाती है राजनिति से एगलेटिड और अभी अभी उन्होंने अपने एक उस्तक का विमोचन किया है उस प्रोग्राम पे उन्होंने मुझे आमंत्रित किया बहुत अच्छा प्रोग्राम Bureau Report The Delhi Today